लेडिस न्यूज के लिए सब्स्राइब करें और न्यूज अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें नमशकार दोस्तों क्लिपर 28 यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आज़म आपको भारत के दक्षिन की सबसे महत्वपूर्ण मानी जाने वाली गुदावरी नदी के बारे में बताने जा रहे हैं आपको बता देंगी गुदावरी नदी भी भारत की सबसे लंबी नदियों में से एक है और यह नदी महराश्र के नासिक नगर से 30 किलोमेटर की दूरी पर पश्य में ब्रह्मागीरी परवत के एक कुंड से निकल कर लगभग 1450 किलोमेटर तक की दूरी तै करती है इसके बाद वह बंगाल की खाड़ी में विसरचित हो जाती है कुछ विशेशग्यों के अनुसार इसका नामकरन टेलगो भाशा के सब्द गोद से हुआ है जिसका अर्थ मर्यादा होता है एक बार महर्शी गौतम ने घोर तब किया था इससे रूद्र प्रशन हो गए थे और उन्होंने एक बाल के प्रभाव से गंगा को प्रवाहित किया था गंगा जल के सपर्श से एक मृत गाय पूर्ण जिवित हो गई थी इसी कारण इसका नाम गुदावरी पड़ा था गौतम से संबंद जुड़े जाने की कारण इसे गौतमी के नाम से भी जाना जाता है इस नदी में नहाने से सारे पाप धुल जाते हैं इसलिए इसको वृद्द गंगा या प्राचीन गंगा के नाम से भी जाना जाता है साथ भागों में विबाजित होने के कारण इसे सब तो गुदावरी भी कहते हैं आपको बता दें कि गुदावरी नदी भारत के चार राज्ये महरास्टर, तिलांगना, च्छतीजगड़ और आंदेप्रदेश में बहती है इसके अलावा गुदावरी नदी के अंदर शाषित प्रदेश पूडुचेरी के गाओं यनम से होकर भी गुजरती है गुदावरी नदी, कницу नदी के साथ मिलकर आंद़ प्रदेश में बहारत के दूसरे सबसे बड़े डिल्टा, कर्शन गुदावरी का निर्मान करती है इस डिल्टा को बहुधा के जी डिल्टा भी कहा जाता है धवलेश्वर डैम के आगे गुदावरी तीन شाखा में विभाजित होती है पूरब की شाखा को वशिस्ट गुदावरी कहते है और बीज की شाखा को वैशनवी गुदावरी कहते है यह तीनों शाखाएं मिलके एक तृभुद्छेतर का निर्मान करती है आपको बता देगी गुदावरी के तट पर पुषकर्म एक प्रमुखस्तान है यहाँ पर हर बारा सालों बाद काफी संख्या में लोग नहाने के लिए आते हैं इस्तियोहार को कुम्बकर्ण का मिला भी कहते है नासिक के पास पंचवटी नाम का ठिकान है पौरानिक कता के अनुसार वनवास में रहते समय राम जी पंचवटी में यहां रुगे थे इसी जगह पर लक्षमन ने सुर्प नखा का नाक काड़ा था इसी जगह से सीता मया का रावन ने हरण किया था भद्रचलम में राम जी ने पंच्ड कुटी बांध के राम जी वहां पर बहुत दिन तक रहे थे और इसी जगह से राम लक्षमन ने गुदावरी पार किये थे संत राम दास जी ने इस जगह पर कुछ दीन तक निवास किया था इसलिए या ठिकान राम दास भद्रचलम के नाम से पहचाना जाता है राज महिंद्री वरम या ठिकान बहुत ही धार्मिक और एतिहासिक स्थल से प्रसिद है गुदावरी के तड्ड के धार्मिक स्थल के कारण गुदावरी का पवित्र स्थान आज भी कायम है मन की इच्छा पूरी करने के लिए भक्त गंड लाकों की तादात में उपस्तित रहते हैं बनवास में रहते समय राम जी के पिता जी राजा दसरत की मृत्यू हुई थी तभी राम जी ने अपने पिता जी का पिंड दान गुदावरी के तडपर किया था रमायन में गुदावरी नदी का बहुत बड़ा महत्वा है इसलिए गुदावरी नदी का पूरे विश्यों में पवितर स्थान है